Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Amazon Haul. अमेज़ॉन से इस बीच मैंने काफ़ी सारा सामान मंगवाया है और ये रैंडम स्टफ़ है, घर के लिए ही चीज़ें मंगवाई हैं, वही मैं आपके साथ ओपन करने वाली हूँ। मैंने भी इन्हें ओपन करके नहीं देखा है, तो चलिए ओपन करते हैं साथ में ये सारे प्रोडक्ट्स। सबसे पहला प्रोडक्ट है ये पिलो फिलर, और ये मैंने ऑलरेडी पहले भी मंगाया है सेम ब्रांड का, तो ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का था, तो मैंने ये दोबारा मंगवाया है। और ये इस तरह से कंप्रेस्ड फॉर्म में आता है। तो पहले मैं ये सब आगे से हटा देती हूँ ताकि आपको क्लियरली मैं दिख जाए, क्योंकि ये वीडियो मैं ज़्यादा एडिट नहीं करने वाली हूँ, डायरेक्टली जैसे बना रही हूँ वैसे आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पे कैंची से काटते हुए बस आप ये ध्यान रखें कि कहीं अंदर से पिलो ना कट जाए, तो ये थोड़ा सा केयरफुली मैं हल्का सा कैंची लगा रही हूँ और बाकी हाथ से कर रही हूँ। और ये जो पिलो है ना, ये काफ़ी अच्छे से फूल जाता है और बहुत अच्छे से आपके नेक को भी सपोर्ट देता है। मेरे पास जो है वो हम काफ़ी लंबे टाइम से यूज़ कर रहे हैं, तो मुझे लगा इस बार एक और मैं ये मंगवाती हूँ। और इसे जब आप ओपन कर देंगे ना, तो ये साइड में जिस तरह की क्लिप आ रही है उस तरह का ये हो जाएगा। इसमें जो कॉटन फिल्ड है वो भी काफ़ी लाइट वेटेड है। नेक्स्ट जो पैकेट है उसे ओपन कर लेते हैं और उसमें भी कुछ हैवी सा मुझे लग रहा है, याद नहीं एक्चुअली काफ़ी टाइम पहले मैंने ये मंगवाए और एक साथ ही ये मैं ओपन कर रही हूँ। तो इसके अंदर है ये दो कैस्टर ऑयल के पैकेट, बट ये मैं देख के थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ क्योंकि मैंने ये मंगवाया नहीं था, मैंने और कुछ मंगवाया था, ऑयल ही मंगवाया था बट कैस्टर ऑयल नहीं था। इसमें उन्होंने कैस्टर ऑयल दे दिया है, जो कि मैंने जस्ट सर्च ही किया था ऑनलाइन, बट कभी-कभी इस तरह से भी हो जाता है जो चीज़ आप सर्च करते हैं वो आपके पास ऑर्डर में आ जाए। ये थोड़ा सा सरप्राइजिंग था मेरे लिए, बट कोई नहीं, अभी मैं इसको देखती हूँ रखना है कि नहीं। नेक्स्ट पार्सल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट पार्सल थोड़ा सा मेरा ऊपर से डैमेज आया था, तो चलिए इसको भी खोल के देख लेते हैं इसके अंदर क्या है। इसके अंदर है ये फोल्डेबल बकेट, जो कि इस तरह की एकदम कंप्रेस होकर छोटी हो जाती है और जब इसको इस तरह से प्रेस करेंगे ना तो ये पूरी एक बकेट बन जाती है। और इस बकेट की जो साइज़ है वो काफ़ी अच्छा है और उसकी कैपेसिटी टेन लीटर पानी आप इसमें फिल कर सकते हैं। लाइट वेटेड है। थोड़ा सा स्टार्टिंग में मुझे खुद से ही घबराहट हो रही थी इसको ओपन और क्लोज़ करने में, बट इसका जो येलो पार्ट है ना वही फोल्ड होता है, बाकी जो ऊपर और नीचे वाला पार्ट है वो काफ़ी हार्ड है, जो ग्रीनिश कलर में है। तो सॉफ्ट पार्ट जो येलो वाला है वही फोल्ड होके इस तरह से ये कंप्रेस हो जाता है। तो इसको आप किसी भी छोटी जगह में स्टोर करके रख सकते हैं। किचन में हमें छोटे-छोटे कपड़े धोने होते हैं या अपनी फुट मसाज के लिए हॉट वाटर लेना है, तो इस तरह की बकेट काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहती हैं। क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी मुझे इस बकेट की। नेक्स्ट पार्सल खोल लेते हैं। इसमें ऑलरेडी दो पैकेट हैं अंदर, तो उनको दोनों को ओपन करके देख लेते हैं इसमें क्या है। फर्स्ट तो है ये एक्सटेंशन बोर्ड, तो वो मैं आपको भी दिखाती हूँ। पहले ओपन कर लेते हैं ये वाला बॉक्स, जिसमें कि एक बॉटल है और ये बॉटल हॉट एंड कोल्ड वाली है, जिसमें आप गर्म और ठंडा पानी दोनों रख सकते हैं। और ये काफ़ी बड़े साइज़ में है, एटीन हंड्रेड एम एल इसमें आ जाता है, लगभग दो लीटर के आसपास। और इसमें ऊपर से हैंडल भी दिया हुआ है इसको कैरी करने के लिए। तो इस तरह की है ये फ्लास्क टाइप की। मेरे पास डेढ़ लीटर और एक लीटर की तो है काफ़ी सारी। ये ट्रैवलिंग में काफ़ी काम आती है, अच्छी क्वांटिटी में आप इसमें पानी भरकर लेके जा सकते हैं। तो क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी मुझे इसकी। पिक्सपो ब्रांड है इसका। और ये वाली जो बॉटल है मैं इसकी छोटे साइज़ में एक यूज़ कर चुकी हूँ। ये ट्राई प्लाई में है और इसमें हॉट एंड कोल्ड आप दोनों रख सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया। और इस टाइम पे सेल थी तो डिस्काउंट में ये मुझे मिल रही थी, तो मैंने इसे परचेज़ किया है। ये आप देख सकते हैं इसमें तीन लेयर हैं इस तरह से, और पकड़ना भी काफ़ी आसान है ऊपर से हैंडल के होने की वजह से। काफ़ी अच्छी क्वालिटी लग रही है इसकी। अभी बाकी तो यूज़ करने के बाद मैं आपके साथ शेयर करूँगी। इसका ये हैंडल वाला पार्ट मुझे काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि ग्रिप नहीं बनती है इतनी बड़ी बॉटल की। तो इस तरह से ये बॉटल है। और विंटर्स में आप इसमें हॉट वाटर रख सकते हैं और समर में कोल्ड वाटर। इसके अलावा मैंने दो और बॉटल होम सेंटर से ली थी। एक्चुअली ये वाली बॉटल अनंत को देनी थी मुझे, तो मैंने दो ली हैं अलग अलग साइज़ की। एक तो है ये सेवन हंड्रेड एम एल की और दूसरी उससे छोटी है। जैसे आप कॉलेज में जा रहे हैं तो आपको कैरी करना है कुछ हॉट एंड कोल्ड अलग अलग, तो इस तरह से दो बॉटल काफ़ी काम आती हैं। तो ये होम सेंटर से लिए हैं और ये टू के सेट में ही आई थी, एक छोटी एक बड़ी। ये थाउजेंड रुपीज़ की मुझे दो बॉटल पड़ी हैं। जैसे प्राइस होंगे वो मैं आपको साइड में दे दूँगी कि क्या क्या प्राइस है इनके, अभी मुझे सबके याद नहीं है। आ, ये जो है एक्सटेंशन बोर्ड, ये भी अनंत के लिए मैंने ऑर्डर किया है और ये भी सिंपल एक्सटेंशन बोर्ड है, इस तरह का है। इसमें यहाँ पे ऑन ऑफ का दिया हुआ है, तो ये तो अभी चेक करने के बाद ही पता चलेगा किस तरह का है ये। तो इसे अभी रखते हैं साइड में और बाकी आगे के प्रोडक्ट मैं आपको दिखाती हूँ। एक और पैकेट है, इसको भी खोल के देख लेते हैं इसमें क्या है। इस बार मैंने काफ़ी रैंडम स्टफ घर के लिए मंगाए और मैंने सोचा कि एक साथ ही मंगाए हैं तो आपके साथ भी शेयर कर देती हूँ इनकेस आप इस तरह की कोई चीज़ परचेज़ करने की सोच रहे हैं और मैं अपना जो रिव्यू शेयर करती हूँ देखकर किस तरह की क्वालिटी आती है तो वो आपके लिए हेल्पफुल हो सकती है। ये है दो बॉडी वॉश, तो ये मैंने अनंत के लिए मंगवाए हैं। एक्चुअली बच्चे जब बाहर जाते हैं ना रहने के लिए तो उनको सारी छोटी छोटी चीज़ें देनी पड़ती हैं, तो उसी के लिए मैं थोड़ी बहुत तैयारी भी कर रही थी, तो साथ में ये चीज़ें भी मैंने मंगवाई हैं। एक ये है एक्ने प्रोन स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है ये सोप। तो टीनेजर बच्चों का बहुत ज़्यादा पिंपल्स वगैरह आ जाते हैं फेस पे, तो उनके लिए काफ़ी अच्छा है, काफ़ी माइल्ड सोप है ये। और ये डार्क स्पॉट और एक्ने पर बहुत अच्छे से काम करता है। ऑलरेडी एक पैकेट इसका हम यूज़ कर चुके हैं, दूसरा मैंने मंगवाया है। आपके भी बच्चे अगर सेम एज के हैं, उनको छोटी छोटी घमौरियाँ या छोटे छोटे दाने पीठ पे हो जाते हैं, स्किन पे हो जाते हैं, तो आप ये ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट है ये लॉन्ड्री बास्केट जो कि फोल्डेबल है अगेन, तो उसको कैरी करना और रखना भी काफ़ी इजी है। मेरे पास घर पर भी इस तरह की एक है, ये मैंने और एक मंगाई जो मेरे पास इस कलर में थी, उसके ऊपर से कुछ भी कवर करने का नहीं था, यानी कि ओपन ही रहता था वो। इसमें ऊपर से इस तरह से कवर भी आप कर सकते हैं, ये एक्स्ट्रा क्लोथ दिया हुआ है।
इसमें साथ में एक रस्सी है, उसको आप टाइट कर दीजिए तो वो आराम से जो कपड़े अंदर है ना उनके ऊपर डस्ट वगैरह नहीं जाएगी। तो यहाँ पे साइड में पिक्चर में आप देख पा रहे होंगे किस तरह का ये है। ये भी मैंने अनंत के लिए मंगवाई है, उसको हॉस्टल जाना है तो उसके लिए ये चीज़ें अभी ज़रूरत की हैं। तो ये सब छोटी छोटी चीज़ें मैं मंगवा रही हूँ ऑनलाइन, इसलिए आपके साथ भी ये शेयर किया है मैंने। उसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, जो क्लोथ है और कलरफुल है तो देखने में भी अच्छा लग रहा है। और इसके अंदर अगर बच्चे गंदे कपड़े या अपने अनवॉश कपड़े या जो लॉन्ड्री के लिए जाने हैं कपड़े उनको रख सकते हैं और उसको कैरी करना भी काफ़ी ईजी है, काफ़ी लाइट वेटेड है ये। जैसे मैंने कहा कि अगर आपके बच्चे हॉस्टल जाने वाले हैं, इस एज में हैं, तो उनके लिए छोटी छोटी चीज़ें हम घर से ही लेके देते हैं। तो एक और इंपॉर्टेंट चीज़ उसमें है बेडशीट। तो बेडशीट बच्चे नॉर्मली घर पे तो हम लोग उनकी हेल्प कर देते हैं बिछाने वगैरह में, बट अगर वो हॉस्टल में रह रहे हैं तो इस तरह की इलास्टिकेटेड बेडशीट काफ़ी अच्छी रहती हैं। तो ये मैंने थोड़े से डार्क कलर में मंगवाई है और इसमें इस तरह का इलास्टिकेटेड बैंड है तो ये बहुत अच्छे से फिट हो जाती है इस साइड में। एक बार अगर अच्छे से बिछा दी ना तो उसके बाद वो जल्दी से हिलेगी नहीं। कपड़ा भी काफ़ी अच्छा है और प्राइस भी काफ़ी अच्छे थे इसके, रीज़नेबल। मैंने एक ही अभी मंगवाई है देखने के लिए कि क्वालिटी कैसी है, क्योंकि इस रेंज में इलास्टिकेटेड बेडशीट पहले नहीं मिलती थी, अभी बहुत सारे ऑप्शन हैं ऑनलाइन, तो आप उनको सर्च कर सकते हैं। कुछ लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। कपड़ा वगैरह काफ़ी अच्छा है, एक बार मैं इसको वॉश करके ही दूंगी, तो अगर कोई इसमें इशू रहेगा तो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। अदरवाइज़ देखने में और कपड़े को छूकर कोई भी ऐसा इशू नहीं लग रहा है, लग रहा है कपड़ा अच्छा है, तो आप भी इस तरह से ट्राई कर सकते हैं। इसमें काफ़ी कलर ऑप्शन थे, मैंने ये डार्क लिया है। बॉयज़ को वैसे भी ब्लू कलर ज़्यादा पसंद आता है और ये थोड़ा सा डार्क कलर में है तो बहुत जल्दी गंदा भी इसमें नहीं नज़र आएगा। तो ये मैंने एक सिंगल बेडशीट बेडशीट मंगाई है विद पिलो, और इसके लिए जो पिलो फिलर है वो भी मैंने ये मंगवाया है। और इसका साइज़ मैं आपको देखती हूँ, जो इसका कवर है ना वो मैं इसमें नाप के आपको दिखा रही हूँ। तो अच्छे साइज़ का पिलो कवर है ये, और इसके साथ जो फिलर है उसका साइज़ भी काफ़ी अच्छा है। तो ये पूरा सेट बन गया है। इसके साथ ही कुछ और चीज़ें हैं जो मैंने मंगवाई थी। ये है फ्रॉस्टेड ग्लास के लिए एक शीट आती है। अगर आप कहीं भी किसी भी जगह पर चाहते हैं कि ग्लास फ्रॉस्टेड हो जाए तो उसके ऊपर आप शीट लगा सकते हैं। पहले पूरा ग्लास चेंज करना होता था, बट आजकल शीट्स के थ्रू भी आप कर सकते हैं। नेक्स्ट है ये एक पर्स जो कि ज़ूक ब्रांड का है। आजकल ज़ूक ब्रांड पे काफ़ी सेल है, buy one get one free भी है। तो मैंने ये दो मंगवाए थे, एक मैंने किसी को गिफ्ट किया है और एक ये मेरे पास है जो कि मैंने खुद के लिए रखा है। तो इस तरह का है ये, और स्लिंग बैग है। इसमें पॉकेट्स बहुत ज़्यादा नहीं है पर स्पेशियस है काफ़ी। एक इसमें बाहर पॉकेट मिल जाती है हमें, अंदर काफ़ी अच्छा स्पेस मिलता है और अंदर भी एक छोटी पॉकेट मिल जाती है अपना कैश वगैरह रखने के लिए। बाकी स्पेस काफ़ी अच्छा लगा मुझे इस पर्स के अंदर, और जो उसका लुक है, डिज़ाइन है, वो भी काफ़ी अच्छा है।
एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने मंगवाई है वो इस तरह की रोप और क्लिप के साथ में रोप आता है, जिसमें आप छोटे छोटे कपड़े हैंग कर सकते हैं इंडोर या आउटडोर। ये मैं यूज़ कर रही हूँ तो मैं इसका सिर्फ यहाँ पे ये क्लिप आपके साथ शेयर करूँगी। बहुत ही यूज़फुल आइटम मुझे लगा। साथ ही नेक्स्ट मैंने एक फ़ाइल मंगवाई है अनंत के लिए ही, उसके डॉक्यूमेंट्स वगैरह को रखने के लिए। जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं उनको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी देनी चाहिए कि वो अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह खुद से संभाल के रखें। तो अभी तक तो हम ही उसका सब हैंडल करते थे, बट अब उसके लिए मैंने ये मंगवाई है ताकि वो भी अपने डॉक्यूमेंट्स को अच्छे से रख पाए अपनी ज़रूरत के हिसाब से। इसके अंदर इस तरह से ऊपर से लेदर का है ये, अंदर जिप मिल जाती है और इसके अंदर प्लास्टिक शीट मिल जाती हैं जिसमें आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को रख सकते हैं।
वो पजामा दिख रहा है इधर रखो नीचे।
आप लैमिनेट करे बिना भी रखते हैं तो इसमें काफ़ी सेफ़ रहती है। साइड में इस तरह से पॉकेट्स मिल जाती हैं जिसमें आप अपना पासपोर्ट वगैरह बहुत सारी चीज़ें, आधार वगैरह रख सकते हैं या कोई पिक आपके जो होती हैं पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो उनको रख सकते हैं। पीछे इस तरह से थोड़ा सा एक स्पेस बना हुआ है जिसमें कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपने रखने हैं तो वो भी आप इस तरह से रख सकते हैं, जो आपकी शीट्स वगैरह होती हैं उनको रखने के लिए। क्वालिटी अच्छी है, डुअल टोन में है तो काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। प्राइस वाइज भी काफ़ी अच्छा था, इसलिए मैंने ये ऑनलाइन मंगवाया है। तो इस तरह से थे आज के ये ऑनलाइन प्रोडक्ट जो कि मैंने घर के लिए और अनंत के लिए मंगवाए हैं। उम्मीद करती हूँ आपको भी कुछ हेल्प मिली हो। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.